Hello friends, बहुत बहुत स्वागत है आपका इस वीडियो क्लास में। फ्रेंड्स, इस वीडियो क्लास में हम डिस्कस करेंगे S S C steno exam दो हज़ार सोलह का एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर, और इस पेपर में मैंने बीस क्वेश्चंस दिए हैं तो इनको हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए देखते हैं इस वीडियो क्लास को। देखिए, ये सेंटेंस इंप्रूवमेंट के क्वेश्चंस हैं और सरल क्वेश्चंस हैं, ज़्यादा कठिन क्वेश्चंस नहीं है ये, लेकिन रियल क्वेश्चंस हैं ये। देखिए, her work a great improvement showed last year. Simple सा आपको लॉजिक लगाना है कि यहाँ पर हर वर्क लिखा है, यानी ये सब्जेक्ट है, तो इसके बाद यहाँ पर जो आएगा वो आएगा वर्क। तो इसमें इंप्रूवमेंट आपका जो बनेगा वो ये बनेगा, her work showed a great improvement, मतलब उसने अपने काम में एक अच्छा इंप्रूवमेंट दिखाया। चूंकि यहाँ पर ये सब्जेक्ट है हर वर्क, इसलिए शोड यहाँ पर वर्ब के फॉर्म में आएगा, और वर्ब के बाद ये है पूरा ऑब्जेक्ट, अ ग्रेट इंप्रूवमेंट। उसने दिखाया, क्या दिखाया? A great improvement. तो ये हो गया सब्जेक्ट, ये हो गया वर्ब और ये हो गया ऑब्जेक्ट। सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट, ये एक सीक्वेंस होता है, ये एक नेचुरल सीक्वेंस होता है। तो नेचुरल सीक्वेंस के अकॉर्डिंग आपका जो आंसर होगा वो होगा फर्स्ट। क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं, will you me visit and come in the hospital, will you do it, will you go there, will you read it. ये ये रिक्वेस्ट के सेंटेंसेस होते हैं, इनके थ्रू हम रिक्वेस्ट करते हैं। तो यहाँ पर है will you, अब यहाँ पर वर्ब आएगी will you के बाद, ठीक है। तो एक्चुअली इसमें दो वर्ब जोड़ी गई हैं, विजिट एंड कम। तो इसमें आपका आंसर बनेगा will you come and visit me, will you come and visit me, यानी फर्स्ट इसमें आपका सही आंसर होगा। क्या आप आएंगे और मुझे विजिट करेंगे, क्या आप मुझसे मिलने आएंगे, ये इसका हिंदी में अर्थ है। नेक्स्ट सेंटेंस देखते हैं, your hair needs cutting badly. ये सेंटेंस देखने में सही लगता है और इस सेंटेंस को आप स्पोकन इंग्लिश में बोल भी सकते हैं, लेकिन बैडली यहाँ पर क्या है? बैडबर बैडली जो है ये एडवर्ब ऑफ क्वांटिटी है, एडवर्ब ऑफ मैनर नहीं है, ये एडवर्ब ऑफ क्वांटिटी है कि your hair needs cutting badly, मतलब आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरत है अपने हेयर कटवाने की, अपने बाल कटवाने की। तो चूंकि ये एडवर्ब ऑफ क्वांटिटी है, इसको इसको यदि हम यहाँ पर लगाएं वर्ब से पहले तो सही रहेगा, ठीक है। रूल के अकॉर्डिंग ये वर्ब से पहले लगते हैं, एडवर्ब ऑफ फ्रिक्वेंसी और adverb of quantity. Adverb of manner, place and time ये वर्ब के बाद में लगते हैं। तो ग्रामर के अकॉर्डिंग ये इसका सही ऑप्शन होगा, ठीक है। Your hair needs cutting badly, इस तरीके से आप स्पोकन इंग्लिश में बोल सकते हैं, लेकिन चूंकि यहाँ पर तो आपको ग्रामर के क्वेश्चंस को करना है और ग्रामर को ध्यान में रखना है, इसलिए ग्रामर के अकॉर्डिंग थर्ड इसमें आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, if only he can swim. देखिए, ये विश के क्वेश्चंस हैं, इसमें हम आ, बोलते हैं कि काश ऐसा हो पाता या काश ऐसा हो सकता।
तो यहाँ पर इस तरह के सेंटेंसेस में हम वुड या कुड लगाते हैं, लेकिन इसमें कॉन्टेक्स्ट के अकॉर्डिंग could यहाँ पर सही आंसर होगा। If only he could, if only he could swim, काश वह उस समय तैर सकता। ठीक है, वुड लगाएंगे तो इसका मतलब निकलेगा काश वो उस समय तैरता, जो कि गलत होगा। कॉन्टेक्स्ट को थोड़ा समझना पड़ता है आपको। काश वो उस समय तैर सकता तो वो उसको बचा लेता। ठीक है, काश वो उस समय तैरता तो ये तो एक एबिलिटी के लिए हो जाएगा। तो कुड यहाँ पर कॉन्टेक्स्ट के अकॉर्डिंग इसमें सही आंसर आपका होगा। नेक्स्ट हम देखते हैं strict laws were passed so that the cruel custom was no more. Custom हम बोलते हैं एक परंपरा को, एक ट्रेडिशन को, और नो मोर जो वर्ड है, देखिए यहाँ पर काफ़ी क्लोज फ्रेजेस दिए गए हैं, इरेडिकेट है, वाइप्ड ऑफ है, डन अवे विथ है, नो मोर। नो मोर हम बोलते हैं किसी व्यक्ति के लिए, जब कोई व्यक्ति मर जाता है तो उसके लिए हम नो मोर बोलते हैं। वाइप ऑफ का मतलब पहुंचना किसी चीज़ को, वहाँ से हटाना। डन अवे विथ हम नॉर्मली रूल्स के लिए लगाते हैं। ठीक है, परंपरा या कस्टम के लिए हम जो वर्ड लगाते हैं वो है इरेडिकेट। इरेडिकेट यहाँ पर आपका सही आंसर होगा। तो काफ़ी क्लोज है ये सेंटेंस, लेकिन इसमें सही आंसर होगा इरेडिकेटेड, जिसको हम बोलते हैं उन्मूलन करना, किसी चीज़ को हटाना या जड़ से मिटाना। ये बीमारियों के लिए भी ये वर्ड आता है कि जैसे पोलियो को इरेडिकेट कर दिया गया है, तो जड़ से मिटाने के सेंस में इरेडिकेट वर्ड सही रहता है। तो यहाँ पर इरेडिकेटेड सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखते हैं, please examine my homework. Homework को हम एग्जामिन नहीं करते, होमवर्क को हम चेक करते हैं। एग्जामिन का मतलब होता है एग्जामिनेशन, परीक्षण करना। तो ये एक्चुअली थोड़ा सा टेक्निकल टर्म है, चेक जनरल टर्म है। इन्वेस्टिगेट जांच पड़ताल करना, तो जांच पड़ताल तो आएगा नहीं, सी माने देखना, देखना भी नहीं आएगा। चेक एकदम अप्रोप्रिएट वर्ड है यहाँ पर। ठीक है, एग्जामिनिंग के लिए चेक यहाँ पर आ, सही वर्ड होगा। फ्रेज रिप्लेसमेंट के ये क्वेश्चन हैं। नेक्स्ट देखते हैं, the sheriff arrested the hoodlums for playing with the law. Sheriff actually ये इंग्लैंड में चलता है ये वर्ड, और शेरिफ का मतलब होता है चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर। जो चीफ ऑफिसर होता है उसके लिए हम शेरिफ का यूज़ करते हैं, और स्पेलिंग में भी ये आपसे पूछा जा सकता है। हुडलम्स हम बोलते हैं जो गुंडे मवाली लोग होते हैं, जो एंटी सोशल एलिमेंट्स होते हैं, उनको हम बोलते हैं। तो the sheriff arrested the hoodlums for playing with the law. Playing with the law कानून के साथ खेलना, हालांकि ऐसा बोल सकते हैं, लेकिन यहाँ पर सही जो वर्ड होगा वो होगा ब्रेकिंग the law. हम अरेस्ट उसको तभी करेंगे जब उसने किसी कानून को तोड़ा हो, तो ब्रेकिंग the law यहाँ पर ज़्यादा अप्रोप्रिएट वर्ड होगा। नेक्स्ट हम देखते हैं, to tell you the truth I am not there last night. चूंकि यहाँ पर लास्ट नाइट लगा हुआ है तो लास्ट नाइट के साथ, लास्ट नाइट तो पास्ट का वर्ड है, तो तो इसको हम पास्ट में लिखेंगे। यहाँ पर हम एम के स्थान पर लिखेंगे was. To tell you the truth, यदि मैं आपको सच बात बताऊं तो कल मैं वहां पर नहीं था, तो यहाँ पर आपका आंसर होगा वॉज।
They spent many idle hours just sitting in the sun. उन्होंने काफ़ी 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 टाइम गुजारा, काफ़ी घंटे उन्होंने गुजारे केवल केवल फालतू बैठ के, केवल धूप में, सूरज के नीचे बैठ के फालतू में उन्होंने समय गुजारा, ये इसका मतलब है। तो इसमें ये सब्जेक्ट है, स्पेंट वर्ब है, उन्होंने गुजारा, क्या गुजारा, मैनी मैनी आवर्स। अब ये आवर्स कैसे थे, मैनी आइडल आवर्स थे, फालतू के, मतलब जिसमें कोई कोई व्यक्ति कोई काम नहीं करता। तो यहाँ पर जो सही आंसर होगा आपका वो ये होगा, idle, I D L E, idle, idle hours. ठीक है, सेकंड इसमें सही आंसर आपका होगा। नेक्स्ट देखते हैं, there are many communicable diseases and almost all communicable diseases could be prevented. क्योंकि हम पास्ट की बात नहीं कर रहे हैं, हम एक फैक्ट की बात कर रहे हैं कि जितने भी कम्युनिकेबल डिजीजेज हैं जो संक्रमण से फैलती हैं उनको रोका जा सकता है। उनको रोका जा सकता था हम नहीं बोलेंगे, उनको रोका जा सकता है। ठीक है, और कम्युनिकेबल डिजीज कई सारी होती हैं, तो इसलिए यहाँ पर ये सेकंड वाला आपका आंसर सही होगा, can be prevented. हम एक पॉसिबिलिटी की बात कर रहे हैं कि एक प्रॉब्लम है और उसको रोका जा सकता है। ठीक है, तो सेकंड इसमें आपका सही आंसर होगा, communicable diseases can be prevented. ठीक है, चूंकि यहाँ पर लिखा है ऑल कम्युनिकेबल डिजीजेस, तो इसलिए इसको हम पास्ट में नहीं बोल सकते, ये हम प्रेजेंट फैक्ट की बात कर रहे हैं, तो इसको हम can be presented इसमें सही होगा। नेक्स्ट हम देखते हैं, ये वॉइस चेंज के क्वेश्चन है, पैसिव वॉइस एक्टिव वॉइस के क्वेश्चंस हैं। Body language is used by all good communicator, तो ये पैसिव वॉइस में है क्योंकि इसमें is M R के साथ थर्ड फॉर्म लगा है, तो ये पैसिव वॉइस में है। इसको एक्टिव वॉइस में हम कैसे चेंज करेंगे, body language is used by all good communicator, ये जो बाय एलिमेंट है ये सब्जेक्ट बन जाएगा एक्टिव वॉइस में, ये उस उस तरफ चला जाएगा, इस तरफ आ जाएगा ये। ठीक है, और चूंकि ये प्रेजेंट टेंस है तो इसमें जो हेल्पिंग वर्ब होगी वो क्या क्या लगेगी, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगेगी, तो इसलिए इसमें आपका आंसर होगा all good communicators use body language. इसमें ये यूजेस है तो यूजेस नहीं आएगा क्योंकि यहाँ पर सब्जेक्ट प्लूरल है तो वर्ब प्लूरल आएगी। ठीक है, ये आर, ये तो पैसिव वॉइस हो गया और इसमें ऑल नहीं है तो ये गलत हो गया आपका। ठीक है, तो इसमें हो जाएगा all good communicators use body language, first इसमें आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट हम देखते हैं, the crowd gave a standing ovation to Maradona. Crowd ने स्टैंडिंग ओवेशन दिया मैराडोना को, तो गेव से हमें पता पड़ रहा है कि ये वर्ब की सेकेंड फॉर्म है। वर्ब की सेकेंड फॉर्म यानी we to है ये, और ये पास्ट सिंपल टेंस है। तो पास्ट सिंपल टेंस के साथ हम क्या लगाते हैं पैसिव वॉइस में, वॉज या वर लगाते हैं। तो वॉज ये दोनों तो एलिमिनेट कर दिए आपने, ये ये आएगा, और इसमें चूंकि ये कंटिन्यूस टेंस नहीं है इसलिए इसमें बीइंग नहीं आएगा, इसमें आएगा थर्ड। तो थर्ड इसमें आपका सही आंसर होगा। ठीक है, people avoid crowded buses, people subject हो गया, अवॉइड वर्ब हो गया। पीपल अवॉइड, लोग अवॉइड करते हैं, क्या अवॉइड करते हैं? क्राउडेड बसेस। तो क्राउडेड बसेस से ये बनेगा, और क्राउडेड बसेस चूंकि प्लूरल है और प्रेजेंट सिंपल टेंस है ये, तो इसमें आएगा आर। तो crowded buses are avoided by people, यही इसमें सही आंसर है। पीपल से नहीं बनेगा, क्राउडेड बसेस have been से नहीं बनेगा, पीपल से भी नहीं बनेगा। हाँ, फर्स्ट इसमें सही आंसर है आपका। ठीक है, crowded buses are avoided by people. Next sentence देखते हैं, four languages were studied by him at school. तो ये एक्चुअली पैसिव वॉइस है क्योंकि is M R या वॉज वर के साथ इसमें थर्ड फॉर्म लगी हुई है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो ये पास्ट सिंपल टेंस में बनेगा, four languages were studied by him, by him यानी यहाँ से सेंटेंस स्टार्ट होगा, हिम जब इधर जाएगा तो ही हो जाएगा। ठीक है, तो आ, इसका आंसर हो जाएगा आपका हैड इसमें नहीं आएगा, ये भी नहीं है, he studied four languages at school. ठीक है, ये पैसिव वॉइस है, पास्ट सिंपल टेंस का पैसिव वॉइस है, तो एक्टिव में हो जाएगा he studied four languages at school. Third इसमें आपका सही आंसर होगा। इसमें आप पैसिव वॉइस, एक्टिव वॉइस में और नरेशन में आप हंड्रेड परसेंट तक स्कोर कर सकते हैं। सिंपल रूल्स होते हैं। We do not advise him these days, present simple tense है ये, uh, ये सब्जेक्ट है, uh, ये पूरा वर्ब है, ये ऑब्जेक्ट है। तो हिम से ये बनेगा, हिम जब इधर जाएगा तो हिम इधर जाके ही हो जाएगा, आ, ये हो जाएगा he is not advise these days by us. ठीक है, ये हो जाएगा इसका। बी से नहीं बनेगा, he will say नहीं बनेगा, हैज से नहीं बनेगा। He is not advised these days by us. ऊपर वाला सेंटेंस एक्टिव वॉइस है, ये एक्टिव वॉइस है, ये पैसिव वॉइस में बन जाएगा। नेक्स्ट सेंटेंस देखते हैं, the teacher said, ये नरेशन के सेंटेंस है, the teacher said the earth goes round the sun. Teacher said का टीचर सेड ही रहेगा, और चूंकि ये यूनिवर्सल फैक्ट है ये चेंज नहीं होगा, और इसमें यहाँ पर कनेक्टर के रूप में क्या आएगा, दैट आएगा, क्योंकि ये अफर्मेटिव सेंटेंस है। तो इसमें हो जाएगा आपका the teacher said, told नहीं होगा क्योंकि यहाँ पर ऑब्जेक्ट नहीं है तो टोल्ड नहीं होगा, सेड का सेड ही रहेगा। The teacher said that the earth goes round the sun. ठीक है, सेकंड इसका आंसर है। देखिए इसमें टीचर सेड, यहाँ पर दैट नहीं है। The teacher said that the earth went round the sun, नहीं, टीचर टोल्ड नहीं होगा, सेड का सेड ही रहेगा। टोल्ड तब होगा जब यहाँ पर ऑब्जेक्ट होगा, जैसे सेड टू मी या इस तरह से होगा, तब यहाँ पर सेड का टोल्ड होगा। तो the teacher said that the earth goes round the sun.
सॉरी सेकंड इसमें सही आंसर है आपका, इसमें फर्स्ट वाले में दैट नहीं है, तो सेकंड इसमें आपका सही आंसर होगा। यूनिवर्सल ट्रुथ को और फैक्ट्स को हम चेंज नहीं करते हैं, उसका टेंस चेंज नहीं होता है। ठीक है, नेक्स्ट नेक्स्ट हम देखते हैं, Raghu said I am not coming tomorrow. Tomorrow का हो जाता है नेक्स्ट डे। ठीक है, नेक्स्ट डे इसमें केवल दो ही सेंटेंस में है तो ये कट जाएगा आपका और ये कट जाएगा। तो इसमें हम बोलेंगे, इसमें चूंकि ये अफर्मेटिव सेंटेंस है इसलिए यहाँ पर यहाँ पर जो कनेक्टर होगा वो होगा दैट। तो इसमें हो जाएगा आपका Raghu said that he was not coming the next day. इसमें दैट नहीं है, इस वाले सेंटेंस में दैट नहीं है तो ये कट हो जाएगा। टोल्ड इसमें नहीं आएगा, इसमें हो जाएगा third, Raghu said that he was not coming the next day. Third इसमें आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, he said all the players must report in time. ठीक है, तो मस्ट का हम क्या कर देते हैं, मस्ट का हम कर देते हैं हैड टू। तो सेड का तो सेड ही रहेगा। He said that all the players had to report in time. First इसमें सही आंसर है, he said that all the players, नहीं हैड टू बी नहीं होगा। He said that all the player must, must का हैड टू हो जाता है, आ, इसका फर्स्ट ही इसका सही आंसर होगा। He said that all the players had to report in time. चलिए आगे के कुछ सेंटेंस देखते हैं। My daughter said to me I am thinking of getting married. इसमें इसमें सेड का टोल्ड हो जाएगा क्योंकि ये डॉटर किसी से कह रही है, my daughter said to me, ये ऑब्जेक्ट है यहाँ पर, तो इसमें हो जाएगा my daughter told me. इसमें कनेक्टर क्या आएगा, कनेक्टर आएगा दैट, क्योंकि ये अफर्मेटिव है। My daughter told me that she was thinking of getting, नहीं नहीं इसमें मैरिंग है। My daughter told me that she was thinking of getting married, marrying नहीं होगा, मैरिड का मैरिड ही रहेगा, तो इसमें आंसर हो जाएगा आपका फोर्थ। ठीक है, my daughter said to me नहीं होगा, my daughter told me that she was thinking of, told me, इसमें that missing है, यहाँ पर इसमें that missing है, हाँ फोर्थ इसमें सही आंसर है। My daughter told me that she was thinking of getting married. Next देखते हैं, my uncle said I am always punctual. तो सेड का टोल्ड नहीं होगा इसमें। My uncle said that he was always punctual, ये सही है इसमें। My uncle said that, नहीं he is नहीं होगा, My uncle told नहीं होगा, my uncle said that नहीं, ही ये भी नहीं होगा। इसका आंसर होगा my uncle said that he was always punctual, first इसमें सही आंसर होगा। तो इस तरीके से बीस क्वेश्चंस लिए हैं मैंने, ये दो हज़ार सोलह के स्टेनो के क्वेश्चंस हैं और इसमें आगे मैं सत्रह के और अठारह के जितने भी पेपर्स होंगे उनका सॉल्यूशन भी मैं आपको प्रोवाइड कराऊंगा। तो इस वीडियो क्लास में इतना ही, अब मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो क्लास में। Thank you.